वैष्णव धर्म का दूसरा संप्रदाय लिखो, गौड़ीय संप्रदाय। एक संप्रदाय है कौन सा? गौड़ीय संप्रदाय। लिख लिया? चलो सुन लो अब ना। एक तो आपको ध्यान रखना है, गौड़ीय संप्रदाय जो है, इसका दूसरा नाम है ब्रह्म संप्रदाय। गौड़ीय संप्रदाय को क्या कहते हैं? वल्लभ संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है? पुष्टि मार्गीय संप्रदाय। वैसे आपको ध्यान रखना है, गौड़ीय संप्रदाय को क्या कहते हैं? गौड़ीय संप्रदाय को ब्रह्म संप्रदाय कहते हैं। इस संप्रदाय में भी भगवान कृष्ण की पूजा होती है, पर कृष्ण के युगल स्वरूप की पूजा होती है। राधा और कृष्ण को एक साथ जोड़े से पूजा जाता है और भगवान कृष्ण को दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर माना जाता है कि दुनिया चलाने वाला ब्रह्म शक्ति कोई है तो वो कौन है? कृष्ण है। जो कुछ है इस संसार में वो कौन है? कृष्ण है। इसलिए इस संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है? ब्रह्म संप्रदाय। ब्रह्म का मतलब दुनिया चलाने वाला। इस संप्रदाय में ऐसा मानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर कोई है तो वो कौन है? भगवान कृष्ण है। कृष्ण को ही सब कुछ मानते हैं, इसलिए इस संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है? ब्रह्म संप्रदाय। अपने गौड़ीय संप्रदाय जो है, इसके प्रवर्तक माने जाते हैं माधवाचार्य। एक संत हुए जिनका नाम क्या है? माधवाचार्य। माधवाचार्य नाम के संत ने यह संप्रदाय चलाया था। गौड़ीय संप्रदाय के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? और माधवाचार्य ने इस संप्रदाय पर एक सिद्धांत दिया था, मत दिया था कौन सा? द्वैतवाद। कौन सा? द्वैतवाद। तो ये संप्रदाय द्वैतवाद की विचारधारा पे चलता है। द्वैतवाद का मतलब इस संप्रदाय में ऐसा माना जाता है कि ईश्वर और मनुष्य दोनों अलग अलग चीजें हैं। ईश्वर पूर्णतः पृथक है, मनुष्य पूर्णतः अलग है, है ना? ईश्वर अलग है, मनुष्य अलग है, ठीक है? जीव अलग है, ब्रह्म अलग है। तो द्वैतवाद जो है इसके प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? माधवाचार्य, ठीक है? तो ये संप्रदाय द्वैतवाद के मत पे कार्य करता है। माधवाचार्य ने एक भाष्य लिखा था, पूर्ण प्रज्ञ भाष्य। कौन सा भाष्य लिखा था? पूर्ण प्रज्ञ भाष्य। अभी आपने पढ़ा था कि वल्लभ संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे वल्लभाचार्य, उन्होंने तो लिखा था कौन सा? अणुभाष्य। और माधवाचार्य ने लिखा था कौन सा? पूर्ण प्रज्ञ भाष्य। यह संप्रदाय शुरू तो माधवाचार्य ने किया था, पर इस संप्रदाय को सर्वाधिक लोकप्रिय बनाया था किसने? चैतन्य महाप्रभु ने। एक संत हुए जिनका नाम क्या है? चैतन्य महाप्रभु। बंगाल के एक संत थे। बंगाल में एक गाँव है नदिया या नादिया, इसको नवद्वीप भी कहते हैं ना।
वेस्ट बंगाल के नादिया नामक स्थान पर चैतन्य महाप्रभु का जन्म हुआ था। इनको बंगाल में भक्ति आंदोलन का जनक मानते हैं। चैतन्य महाप्रभु को क्या मानते हैं? बंगाल में भक्ति आंदोलन का जनक भगवान कृष्ण के रूप माने जाते हैं और इनको कृष्ण के रूप में गौरांग प्रभु कहा जाता है। चैतन्य महाप्रभु का दूसरा नाम क्या है? गौरांग महाप्रभु। तो इस संप्रदाय को भारत में सबसे ज़्यादा अगर लोकप्रियता दिलाई तो वो किसने दिलाई थी? है ना? शुरू तो किसने किया था? पर इस संप्रदाय को सर्वाधिक प्रसिद्धि किसने दिलाई थी? चैतन्य महाप्रभु, जो कहाँ के थे? बंगाल के। अब ये संप्रदाय अपने राजस्थान से संबंधित कैसे हुआ? तो ये संप्रदाय बंगाल से मथुरा वृंदावन क्षेत्र में आता है। कौन से क्षेत्र में आता है? वृंदावन वाले क्षेत्र में आता है। और अपने आमेर के एक राजा थे मानसिंह। मानसिंह प्रथम। राजा का नाम क्या है? मानसिंह प्रथम। ये मानसिंह प्रथम इस संप्रदाय के पहले अनुयायी अपने राजस्थान में माने जाते हैं। कहते हैं कि मानसिंह ने अपने जीवन में खूब सारी लड़ाइयाँ लड़ी थी। अकबर के जितने ही अभियान थे, आप हिस्ट्री में पढ़ोगे बिहार अभियान, उड़ीसा अभियान, बंगाल अभियान, काबुल अभियान, है ना? अकबर ने लगभग पूरे हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान नहीं, भारत, बांग्लादेश, आज के जमाने का पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, इन चारों देशों को जो वर्तमान में है, उस समय पूरा एक भारत ही हुआ करता था। इन चारों देशों को एक तरह से जीतने का संकल्प अकबर ने लिया था और अकबर के सारे अभियान किसने निभाए थे? मानसिंह। और मानसिंह के लिए कहा जाता है कि मानसिंह काबुल से लेकर, काबुल अफ़गानिस्तान में है, काबुल से लेकर बंगाल तक कभी किसी लड़ाई में हारा नहीं था। सारी लड़ाइयाँ वो जीत के गया था। ऐसा कहते हैं कि वो काबुल के पाँच पठान शासक जो थे उनको पराजित करके आए थे मानसिंह और इन पाँचों पठान शासकों से झंडे छीन के लाए थे। आप कभी गोविंद देव जी के मंदिर में जाना, उस मंदिर पर एक झंडा लगा हुआ है। मंदिर के सामने देखोगे तो एक झंडा लगा हुआ है, उस पर पाँच रंग है। आमेर के राजाओं का जो राज चिन्ह होता था उसमें भी पाँच रंग का झंडा होता था और वो पाँच रंग का झंडा मानसिंह काबुल से लेके आया था। पाँच राजाओं के झंडे छीन के लाया था। किसी राज्य के राज चिन्ह छीनना उस राज्य की सबसे बड़ी तोहीन होती थी कि उस राजा का झंडा छीन के ले गए, राज चिन्ह कोई छीन के लेके गया। और कहते कि काबुल से पाँच राजाओं को पराजित करके अपने पास में खांडा रखते थे, तलवार रखते थे। उस तलवार से युद्ध करते करते काबुल से बंगाल आए थे और बंगाल की खाड़ी में अपनी तलवार को धोया था। इसलिए मानसिंह की वीरता के लिए कहा जाता है कि जननी जने तो एड़ो जन, जेड़ो मान मरद, सागर खांडो पखारी और काबुल वाली हंद।
बंगाल की खाड़ी में वो खांडा धोया जो काबुल से रंगते रंगते बंगाल तक लेके आया था। काबुल कहाँ है? अफ़गानिस्तान में। बंगाल कहाँ है? बांग्लादेश, बंगाल की खाड़ी। इतने लंबे एरिए को पूरा जीत के गए थे मानसिंह और पूरे क्षेत्र को रौंद के गए थे एक तरीके से। काबुल में तो आज भी कहते हैं कि मानसिंह का इतना खौफ है कि वहाँ जब बच्चा रोता है तो माँ अपने बेटे को मानसिंह का नाम लेकर के चुप करवाती है। आज भी इतना खौफ है। इतने खतरनाक राजा थे। मानसिंह के लिए कहा जाता है, मात सुनावे बालका, आज भी काबुल में ये कहा जाता है, मात सुनावे बालका खोप नाक रणगात, काबुल अज भूलियो नहीं बो खांडो बो हाथ। माँ अपने बेटे को आज भी मानसिंह की खौफनाक रणगाथा सुनाती है। जब वो बच्चे रोते हैं तो वो ये कह करके चुप कराती है कि सो जा नहीं तो मानसिंह आ जाएगा। जैसे गब्बर सिंह का नाम लेते हैं ना, वैसे काबुल में मानसिंह का खौफ है। पर मानसिंह के तो वो कलंक ये लग गया कि उसने सारे अभियान किसके लिए चलाए थे? और अपने मान सिंह के प्रति वो एक खलनायक वाली इमेज बन गई कि मान सिंह कौन? मान सिंह वही जिसने हल्दी घाटी के युद्ध में राणा के अगेंस्ट लड़ाई लड़ी थी, है ना? बारह साल की उम्र में अकबर मान सिंह को अपने साथ ले गया था और बावन वर्षों तक, सबसे लंबे समय तक मुगलों की अगर किसी ने सेवा की तो वो मान सिंह की थी। मान सिंह कहते हैं कि जब पैदा हुआ था ना तो मान सिंह के जन्म लेते ही, पैदा होते ही एक ज्योतिषी ने भविष्यवाणी की थी कि अगर 12 वर्षों से पहले इसके पिता ने मुँह देख लिया ना तो या तो पिता की मौत हो जाएगी या बेटे की मौत हो जाएगी। तो जन्म के 12 वर्षों तक मान सिंह अपने पिता से नहीं मिला था। मोजमाबाद जो जगह है सांबर के पास में, यहाँ मोजमाबाद में ही अपनी माँ के साथ में रहा था। बारह वर्षों के बाद जब अपनी बुआ हरकाबाई की शादी अकबर के साथ में होती है सांबर में, उस समय मानसिंह के दादा भारमल राजा हुआ करते थे। तो जब हरकाबाई की शादी हो रही थी सांबर में, तब वो अपने पिता भगवंत दास को पहली बार देखते बारह वर्षों तक पिता का मुँह नहीं देखा था, ना भगवंत दास ने अपने बेटे का मुँह देखा था, क्योंकि उस ज्योतिषी ने भविष्यवाणी कर रखी थी। बारह वर्षों के बाद वो अपने पिता को पहली बार देखता है और बारह वर्षों की, बारह वर्ष की उम्र में ही पहली बार वो अकबर से मिलता है। मान सिंह क्या रूप में थोड़ा काला था, थोड़ा क्या ज़्यादा ही काला था, है ना? तो अकबर जब मान सिंह को पहली बार देखता है ना तो देख करके हंसने लग जाता है, ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाता है। अकबर के साथ साथ उसके सेनापति, प्रधानमंत्री सब हंसने लग जाते हैं। सेनापतियों ने, प्रधानमंत्रियों ने अकबर से पूछा कि बादशाह इतने कैसे हंस रहे हो? अकबर ने कहा, यार इतो कालो लड़को है, इतना काला कोई लड़का होता है क्या? और अकबर मान सिंह पे ताना मारता है कि यार मान सिंह एक बात बता, खुदा के यहाँ जब नूर बंट रहा था, खूबसूरती बंट रही थी, तब तू कहाँ था?
अकबर ने सोचा नहीं था कि इतना तेज तर्रार जवाब मानसिंह देगा। मानसिंह ने तुरंत जवाब दिया कि बादशाह, जब खुदा के यहाँ खूबसूरती बन रही थी, तब मैं बहादुरी लाने के लिए गया हुआ था। इसलिए कभी याद कर लेना, पीठ नहीं दिखाऊँगा, तुम्हारी खूबसूरती धरी की धरी रह जाएगी, है ना, और मेरी बहादुरी काम आएगी। उस दिन अकबर को लगा कि यार ये लड़का तो मेरे लिए ही है। और मान सिंह को अकबर अपने साथ लेके गए। बावन वर्षों तक मुगलों की सेवा की। अकबर को कई बार बचाया। खुद अबुल फजल आईन अकबरी में लिखता है कि अकबर जब गुजरात गया हुआ था, गुजरात अभियान में था तो वहाँ पहली बार वो पुर्तगालियों से मिलता है। और पुर्तगाली अकबर को एक विदेशी वाइन दारू की बोतल देते हैं, भेंट करते हैं। अकबर उनको एक तरह से व्यापारिक अनुमति प्रदान करता है। तो वो उसके पास वो पुर्तगाली जो विदेशी शराब की बोतल थी तो उस दिन अकबर ने कहा, आज मौज हो गई, आज तो अकेला ही पीऊँगा। और इस बोतल में से तो किसी को बूंद नहीं चखाऊँगा। बाकी के सारे लोग बैठे बैठे देसी पी रहे थे। और वो एक स्पेशल ब्रांडेड है ना, विदेशी वाइन जो है, कहते कि अकबर जब पी रहा था तो उसको थोड़ा नशा ज़्यादा हो जाता है। और नशा होने के बाद तो आदमी का कॉन्फिडेंस अलग रहता है है ना। उसमें एक तरह से वो स्पाइडरमैन वाली फीलिंग आती है उसमें, है ना। तो वो एक तरह से अलग करतब दिखाने की सोचता है। तो कहते हैं कि अकबर को जब थोड़ा सा नशा ज़्यादा हो जाता है तो अकबर अपनी तलवार निकालता है और सारे दरबारियों के सामने खड़ा होकर के कहता है कि अब देखो ये तलवार मैं अपने सीने पे मारूँगा और इस तलवार की इतनी हिम्मत नहीं है कि बादशाह का सीना चीर सके। दारू पीने के बाद हो ही जाता है ये काम, है ना। दरबारी सारे ज़ोर ज़ोर से तालियाँ बजा रहे थे कि बिल्कुल बादशाह आप तो शुरू करो, तलवार टूटेगी, है ना। दरबारी क्यों कम थे, है ना। ये तलवार ही टूटेगी, बाकी आपके सीने के कोई कुछ नहीं होगा। कहते अकबर ज़ोर ज़ोर से घाव कर रहा था। अब सारे दरबारी सेनापति टेंशन में आ गए कि ये मर नहीं जाए, पर किसी की हिम्मत नहीं थी कि अकबर के पास जाए, क्योंकि पास जाए तो वो नाड़ काट ले, गर्दन काट दे उसकी, है। भाई कौन किसकी मौत आएगी, वो बादशाह को कहेगी आप ऐसा मत करो। मान सिंह बैठा बैठा देख रहा था कि इसको ज़्यादा हो गई है। मान सिंह उठता है, दो तो मारता है अकबर के झापट के, तेरी हिम्मत नहीं है तो पीता ही क्यों इतनी है। और अकबर को किसी तरह कंट्रोल करता है। खुद अबुल फजल आईन अकबरी में ये लिखता है कि उस दिन अकबर को जब शराब का नशा ज़्यादा होता है तो मान सिंह बचाता है। सुबह जब अकबर जागा तो उसने देखा पूरे शरीर पर घाव हो रखे थे। अकबर ने कहा ये क्या हो गया रात को? दरबारियों ने कहा, साहब, रात तो आप भयंकर सूर्य कुमार की तरह 360 डिग्री खेल रहे थे, है ना? फुल पावर प्ले में थे, बैटिंग में थे। क्या आप अपनी तलवार निकाल करके शरीर पे घाव कर रहे थे? तो अकबर ने कहा, फिर बचाया किसने, रोका किसने? साहब, हमारी तो हिम्मत नहीं थी, ये मान सिंह था, रोका क्या इसने? दो।
लगाई और थी आपके, है ना? रोका ही नहीं था। उस दिन अकबर को लगा कि उसके प्राणों की परवाह अगर किसी को है तो वो एक मान सिंह है। और मान सिंह को उस दिन अकबर बेटे की उपाधि देता है, फरजंद की। किसकी उपाधि देता है? कि तू मेरे बेटे के समान है, फरजंद की उपाधि देता है। अकबर को लगा कि वास्तव में मैं, बाकी तो सब मज़े ले रहे थे, हैं? ये एक ऐसा व्यक्ति है जिसको मुझसे ज़्यादा मेरे प्राणों की परवाह है। तो मान सिंह ने खूब सारी लड़ाइयाँ जीती थी, पर दुर्भाग्य यह है कि जो लड़ाइयाँ जीती उस सब का क्रेडिट किसको मिला था? अकबर को मिला। और मान सिंह को एक खलनायक के रूप में इतिहास में पेश किया गया। मान सिंह ने जितने मंदिर बनाए राजस्थान की हिस्ट्री में किसी ने नहीं बनाए, इतने मंदिर बनाए थे मान सिंह। आप कभी बनारस जाओ, बनारस के पूरे घाट मान सिंह ने बनाए, पूरे के पूरे घाट जो है बनारस में वो सब मान सिंह ने बनाए। अपने जयपुर में खूब सारे मंदिर बनाए, शिला माता का, जगत शिरोमणि का, अंबिकेश्वर महादेव आमेर में, पटना में खूब सारे मंदिर बनाए, जहां जहां गया ना सब जगह मंदिर बना करके आया। पर मान सिंह को हमेशा इतिहास में खलनायक के रूप में पढ़ाया गया, क्योंकि मान सिंह ने अकबर से मित्रता की, वो एक उनके राजनीतिक संबंध थे और वो सब करना चाहते थे उस समय। भाई उस समय उन्होंने शुरुआत कर दी, बाद में तो सबने किया ही था, इसलिए वो एक कलंक उन पे लगा हुआ, उनकी छवि वैसी बनाई गई है। तो कहते हैं कि मान सिंह जब खूब सारी लड़ाइयां लड़ लेता है तो उसकी हिंसक प्रवृत्ति हो जाती है थोड़ी सी, उसको लगता है कि मुझे अब थोड़ा सा आध्यात्म की तरफ बढ़ना चाहिए और किसी ऐसे स्थान पे जाना चाहिए जहां मुझे यूं लगे कि हाँ मैं ईश्वर से जुड़ा हूं। तो मान सिंह कहते कि वृंदावन में एक मंदिर था, राधा गोविंद जी का मंदिर, वो इस संप्रदाय का ही मंदिर है। कौन सा मंदिर था? और जब राधा गोविंद जी के मंदिर में गया तो उसको लगा कि वास्तव में उसको एक तरह से ईश्वर से जुड़ा हुआ है, उसको आध्यात्मिक बल मिला है, और उसको लगा कि वास्तव में बड़ी भाव विभोरता यहाँ पे देखने को मिली है। इस संप्रदाय में आप देखोगे ना तो भगवान की जब भक्ति की जाती है तो पूरे भाव विभोर होकर के की जाती है। आप कभी गोविंद देव जी के मंदिर में जाओगे तो वहां आप ऐसे देखोगे दृश्य खूब सारे कि कोई रो रहा है एक घंटे तक, जब भगवान की आरती होती है गोविंद देव जी की होती है तो रो रहा है, कोई हंस रहा है, कोई गीत गा रहा है, बिल्कुल भाव विभोर हो जाते हैं। ऐसा लगता है कि वास्तव में सीधी ईश्वर से कनेक्टिविटी हुई है, ऐसा वास्तव में प्रतीत होता है। आप कभी गोविंद देव जी में जाना, मन की सारी नकारात्मकता खत्म हो जाएगी आपके, और आपको लगेगा कि वास्तव में कोई सुपर पावर इस दुनिया में है, ऐसी कोई शक्ति, ईश्वरीय शक्ति है वास्तव में। तो मान सिंह को लगा कि वास्तव में भगवान से जुड़ाव उसका हुआ है, और वही फिर मान सिंह पंद्रह सौ तिरानवे में, 93 में वृंदावन में सात मंजिला राधा गोविंद जी का मंदिर बनाता है। सात मंजिला उस जमाने में सबसे बड़ा मंदिर था ये। बाद में जब औरंगजेब राजा बना तो औरंगजेब ने इस क्षेत्र के सारे मंदिर तुड़वाए थे। औरंगजेब के सेनापति ने ये मंदिर नहीं तुड़वाया। तो एक बार कहते कि औरंगजेब इधर से जा रहा था तो उसको दूर से ही वो मंदिर दिखा, सात मंजिला मंदिर था, दो तीन किलोमीटर दूर से दिखता था। तो औरंगजेब ने सेनापति को क्रोधित होकर के कहा, ये मंदिर कैसे नहीं तोड़ा तूने?
रह कैसे गया ये मंदिर? तो सेनापति ने कहा, साहब, इस मंदिर को नहीं तोड़वा सकते। इस मंदिर को तोड़वाए तो आपका सबसे खास व्यक्ति मिर्ज़ा राजा जयसिंह आपसे नाराज़ हो जाएगा। और अगर मिर्ज़ा राजा जयसिंह नाराज़ हो गया ना तो आपको राज नहीं करने देंगे शिवाजी। शिवाजी को कोई कंट्रोल कर रहा है तो वो एक ही व्यक्ति कर रहा है, मिर्ज़ा राजा जयसिंह। वो अगर नाराज़ हो गया, क्योंकि ये मंदिर मिर्ज़ा राजा जयसिंह के पूर्वज मान सिंह का बनाया हुआ है, और अगर ये मंदिर तुड़वाए तो मिर्ज़ा राजा नाराज़ हो जाएगा, और वो नाराज़ हो जाएगा तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। औरंगज़ेब को लगा, यार ये बात भी सही है, मिर्ज़ा राजा जयसिंह को भी नाराज़ नहीं कर सकते, सबसे खास व्यक्ति है वो, सबसे ताकतवर व्यक्ति है वो, और मंदिर भी तो नहीं छोड़ सकते, है ना? मिर्ज़ा राजा जयसिंह को नाराज़ नहीं कर सकते, मंदिर बचा हुआ ये मेरे बर्दाश्त नहीं है। तो औरंगज़ेब ने कहा, एक काम करो, इसकी चार मंजिलें तुड़वा दो, पूरा नहीं तुड़वाना, कितनी मंजिलें तुड़वा दो? चार मंजिलें औरंगज़ेब इसको तुड़वा देता। एक बार पढ़ा करके गया, क्लास से बाहर जाते ही एक स्टूडेंट पूछता है कि सर चार मंजिलें ऊपर वाली तुड़वाई कि नीचे वाली? तो मैं पहले बता देता हूँ, ऊपर वाली तुड़वाई है ना, है? किसी के कहीं डाउट हो जाए तो, है ना? तो आधा उस मंदिर को तुड़वा दिया औरंगज़ेब ने, ठीक है। तो राधा गोविंद जी का मंदिर जो है वो मान सिंह ने बनाया था, कहाँ पे? वृंदावन में। बाद में मान सिंह के बाद जितने ही कछवा राजा हुए, सबने अपना आराध्य देवता गोविंद देव जी को माना था। किनको माना था? भगवान कृष्ण के गोविंद देव जी को माना था। जैसे मेवाड़ वाले स्वयं को राजा नहीं मानते थे ना, मेवाड़ के कहते थे कि हम राजा नहीं हैं, हम तो एकलिंग जी के भेजे हुए दीवान है, सेनापति है, है ना। वास्तविक राजा कौन है? एकलिंग जी है। वैसे ही जयपुर के राजा वास्तविक राजा किसको मानते थे? और ये कहते थे कि हम गोविंद देव जी के दीवान हैं, उनके आदेश की पालना कर रहे हैं, शासन कर रहे हैं, जैसे जैसे वो कह रहे हैं वैसे राज कर रहे हैं हम, ठीक है। तो गोविंद देव जी को आराध्य देवता मानते थे। सवाई जयसिंह जब राजा बना तो इस संप्रदाय का सबसे बड़ा मंदिर बनाते हैं सवाई जयसिंह गोविंद देव जी। कौन सा मंदिर बनाते हैं? गोविंद देव जी का मंदिर। 1733 ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? सवाई जयसिंह ने। किसने करवाया था? सवाई जयसिंह ने यह मंदिर बनवाया था। ये जो मंदिर है ये जयपुर का जो सिटी पैलेस है, इस सिटी पैलेस परिसर में बना हुआ है। आप देखोगे तो जहाँ सिटी पैलेस बना हुआ है उस सिटी पैलेस के जस्ट सामने ये मंदिर बना हुआ है। जब भी आप देखोगे तो सिटी पैलेस का एक झरोका है और इस झरोके से आप देखोगे तो एकदम सामने गोविंद देव जी का मंदिर है। मंदिर की मेन मूर्ति के सामने खड़े होगे तो एकदम स्ट्रेट सामने सिटी पैलेस का एक बहुत बड़ा झरोका दिखेगा, जाली दिखेगी, विंडो दिखेगी। ऐसा कहते थे कि वो जयपुर के राजाओं का निजी निवास था और जयपुर के राजा दिन की शुरुआत सबसे पहले गोविंद देव जी के दर्शनों के साथ करते थे। उस झरोके में जब भी खड़े होते थे तो सामने गोविंद देव जी के दर्शन होते थे। परंपरा ये होती थी, सबसे पहले जयपुर के राजा गोविंद देव जी के ही दर्शन करते थे और उसके बाद वो अपनी दिनचर्या शुरू करते थे, बाकी के काम करते थे।
जयपुर के नगर देवता माने जाते हैं गोविंद देव जी। भगवान कृष्ण के एक पोते हुए थे वज्रनाभ। भगवान कृष्ण के पोते का नाम क्या है? पोते का नाम था वज्रनाभ। कहते कि जब वज्रनाभ का जन्म हुआ ना तो उस समय भगवान कृष्ण का अवतार पूरा हो गया था। तो वज्रनाभ ने घर के लोगों को पूछा कि भाई मेरे दादा साक्षात विष्णु के अवतार थे, भगवान थे, वो दिखने में कैसे थे? अब घर की महिला ने कहा कि भाई ऐसे तो कैसे बताएगी दिखने में कैसे थे? गूगल तो थी नहीं कि सर्च कर दे लॉर्ड कृष्णा और फ़ोटो दिखा दे कि ये थे, हैं? तो घर की किसी महिला ने कहा कि अब ऐसे तो नहीं बता सकते, मैं आपको हुलिया बताती हूँ, जैसे जैसे हुलिया बताऊँ वैसे वैसे आप मूर्ति बनाना, अगर आप वैसी मूर्ति बना पाए तो मैं आपको बता दूँगी कि ऐसे भगवान दिखते थे। तो वज्रनाभ ने कहते कि तीन मूर्तियाँ बनाई थी। पहली जब मूर्ति बनाई तो उसमें केवल भगवान के चरण दिखे थे। वो मूर्ति करौली में मदन मोहन जी के मंदिर में। अगर आप उस मंदिर में भगवान के दर्शन करते हो तो साक्षात कृष्ण के चरणों के दर्शन माने जाते हो। दूसरी जब वो मूर्ति बनाते हैं तो गोविंद देव जी की एक दूसरी मूर्ति बनती है, उसमें कहते हैं कि भगवान की जो छाती है, वक्ष स्थल, वो सेम वैसी बनी थी। वो जयपुर में ही एक कोई प्राचीन मंदिर है, वहाँ पे रखी हुई है। और जब वज्रनाभ तीसरी मूर्ति बनाता है तो जैसे ही वो मूर्ति बनाई जाती है वो महिला घूंघट निकाल लेती है कि ससुर जी ऐसे ही दिखते थे। वो मूर्ति गोविंद देव जी के मंदिर में, उस मूर्ति के दर्शन करने का मतलब भगवान के मुख के दर्शन है। ऐसा कहते हैं कि एक दिन में अगर दोनों तो जयपुर वाला ये मंदिर और एक मदन मोहन जी वाला मंदिर, इन तीनों मंदिरों के दर्शन अगर एक दिन में किए जाए तो भगवान कृष्ण के पूरे शरीर के दर्शन माने जाते हैं, भगवान के पूरे रूप के दर्शन माने जाते हैं। इतनी ऐतिहासिक प्रतिमा है ये, ठीक है। तो गोविंद देव जी का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? जयपुर में। ये गोविंद देव जी का मंदिर पूरे भारत में वर्तमान में गौड़ीय संप्रदाय की मुख्य पीठ है। कौन से संप्रदाय की मुख्य पीठ है? इस संप्रदाय का दूसरा जो प्रमुख मंदिर है वो करौली में है, मदन मोहन जी का मंदिर। कौन सा मंदिर? मदन मोहन जी का मंदिर। ये कहाँ पे है? करौली। इस मंदिर का निर्माण 1748 में हुआ था। गोपाल दास स्वामी ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। तो ध्यान रखना, राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय की मुख्य पीठ तो कहाँ पे है? और गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित दूसरा प्रमुख मंदिर कौन सा है? मदन मोहन जी का मंदिर। लिखो, गौड़ीय संप्रदाय, अन्य नाम लिखो ब्रह्म संप्रदाय।
गौड़ीय संप्रदाय का अन्य नाम लिखो, ब्रह्म संप्रदाय। इसी को क्या कहते हैं? ब्रह्म संप्रदाय। इस संप्रदाय के लोग किसकी पूजा करते हैं? कृष्ण की। पर कृष्ण के कौन से रूप की? लिखो, इस संप्रदाय में राधा कृष्ण के युगल स्वरूप की भक्ति की जाती है। वल्लभ संप्रदाय में तो बाल स्वरूप की है ना। इस संप्रदाय में राधा कृष्ण के युगल स्वरूप की भक्ति की जाती है। भारत में यह संप्रदाय किसने शुरू किया था? माधवाचार्य ने। तो लिखो, प्रवर्तक, प्रवर्तक लिखो माधवाचार्य, प्रवर्तक माधवाचार्य। वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? लिखो माधवाचार्य में एरो करके दो बातें लिखो। इन्होंने कौन सा मत दिया था? द्वैतवाद। इन्होंने द्वैतवाद मत दिया था। वल्लभ संप्रदाय, आपके वल्लभ संप्रदाय तो शुद्धाद्वैतवाद, और ये संप्रदाय कौन सा मत? द्वैतवाद। इन्होंने द्वैतवाद मत दिया था। भाष्य कौन सा लिखा था वल्लभाचार्य ने? अणुभाष्य। और माधवाचार्य ने लिखो, इन्होंने पूर्ण प्रज्ञ भाष्य लिखा, पूर्ण प्रज्ञ भाष्य लिखा। लिख लिया? तो आपको ध्यान रखना है, गौड़ीय संप्रदाय की शुरुआत किसने की थी? पर इस संप्रदाय को सबसे ज्यादा लोकप्रियता दिलाई थी किसने? किसने दिलाई थी? तो लिखो, गौड़ीय संप्रदाय को सर्वाधिक लोकप्रियता दिलाने वाले संत, गौड़ीय संप्रदाय को सर्वाधिक लोकप्रियता दिलाने वाले संत, संत का नाम लिखो चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु, चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु के बारे में दो तीन बातें लिखनी है आपको। चैतन्य महाप्रभु लिख लिया, नीचे एरो करके लिखो। अन्य नाम क्या है इनका? गौरांग महाप्रभु। क्या नाम है? तो चैतन्य महाप्रभु का अन्य नाम लिखो गौरांग महाप्रभु। भगवान कृष्ण के अवतार माने जाते हैं ये।
गौरांग महाप्रभु। कहाँ के थे ये? जन्म स्थान लिखो नादिया बंगाल। नादिया को अब नवदीप कहते हैं। नादिया बंगाल। जन्म स्थान नादिया बंगाल। बंगाल वाले क्षेत्र में भक्ति आंदोलन के जनक माने जाते हैं कौन? तो लिख लो इन्हें, चैतन्य महाप्रभु में लिखो इन्हें इन्हें बंगाल में भक्ति आंदोलन का जनक माना जाता है। इन्हें बंगाल में भक्ति आंदोलन का जनक माना जाता है। वृंदावन में इस संप्रदाय का एक मंदिर बनाया था किसने? मान सिंह। उस मंदिर का नाम क्या है? राधा गोविंद जी का मंदिर। लिख लिया? लिखो। पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, पंद्रह सौ तिरानवे, नाइन्टी थ्री, पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में आमेर के शासक मानसिंह प्रथम ने, आमेर के शासक मानसिंह प्रथम ने वृंदावन में वृंदावन में गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित, वृंदावन में गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित, गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित राधा गोविंद जी का मंदिर बनवाया। गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित कौन सा मंदिर बनवाया? राधा गोविंद जी का मंदिर। देखो राजस्थान में राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय के प्रमुख केंद्र, गौड़ीय संप्रदाय के प्रमुख केंद्र, तो दो मंदिर याद रखना है। पहला मंदिर लिखो, पहला केंद्र लिखो गोविंद देव जी मंदिर जयपुर। राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय के प्रमुख केंद्र कौन कौन से हैं? तो पहला नाम लिखो गोविंद देव जी मंदिर। गोविंद देव जी मंदिर है कहां पे? जयपुर। गोविंद देव जी मंदिर जयपुर। किसने बनवाया था? सवाई जयसिंह ने। जयपुर में गोविंद देव जी का मंदिर किसने बनवाया था? तो निर्माण लिखो सवाई जयसिंह द्वारा।
निर्माण सवाई जयसिंह द्वारा। लिख लिया? लिखो, यह मंदिर गोविंद देव जी मंदिर में लिखो, यह मंदिर गौड़ीय संप्रदाय की मुख्य पीठ है। यह मंदिर गौड़ीय संप्रदाय की मुख्य पीठ है। और अब तो राजस्थान गवर्नमेंट ने ये घोषणा जारी की थी ना, गोविंद देव जी के मंदिर का कॉरिडोर बनाया जाएगा। जैसे उज्जैन में महाकालेश्वर कॉरिडोर है ना, वैसे पूरा कॉरिडोर इस मंदिर के आसपास बनाया जाएगा, ठीक है। इस मंदिर को और ज़्यादा एक तरह से संरक्षण दिया जाएगा। क्या लिखा है? मुख्य पीठ लिख लिया। लिखो, जयपुर के शासक, जयपुर के शासक गोविंद देव जी को अपना आराध्य देवता मानते हैं। जयपुर के शासक गोविंद देव जी को अपना आराध्य देवता मानते हैं। जयपुर के राजा किस देवता के दीवान मानते हैं खुद को? जैसे मेवाड़ वाले एकलिंग दीवान है, वैसे जयपुर के राजा क्या कहलाते हैं? गोविंद देव जी के दीवान। तो राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय का जो मुख्य केंद्र है वो कौन सा है? गोविंद देव जी का मंदिर। दूसरा इस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो दूसरा केंद्र लिखो, मदन मोहन जी का मंदिर। एक अपने मदन मोहन जी का मंदिर पढ़ा था कौन सा? कामा भरतपुर, है ना? वो कौन से संप्रदाय का है? वल्लभ संप्रदाय है। दोनों ही भगवान कृष्ण के मंदिर। ये गौड़ीय संप्रदाय का। मदन मोहन जी का मंदिर लिखो करौली। मदन मोहन जी का मंदिर कहाँ पे है? करौली। लिखो इस मंदिर का निर्माण 1748 ईस्वी में गोपाल दास स्वामी ने करवाया। इस मंदिर का निर्माण गोपाल दास स्वामी ने करवाया। लिख लिया। यह राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय की अन्य पीठ है। मुख्य पीठ कहाँ पे है? गोविंद देव जी। यह अन्य पीठ है। यह राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय की अन्य पीठ है। तो राजस्थान में इस संप्रदाय के दो मंदिर याद रखने हैं। मुख्य मंदिर तो कहाँ पे है? जयपुर में गोविंद देव जी का। दूसरा अन्य पीठ कहाँ पे है? करौली। दो संप्रदाय और बचे, एक तो निम्बारक संप्रदाय और एक रामानंदी संप्रदाय। कल पढ़ लेंगे।